Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी इस क्लास में Exercise 4.5 हम स्टार्ट करेंगे। बाकी पिछला वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा क्योंकि पिछले वीडियो में हमने वो सारे कॉन्सेप्ट कवर किए थे जो हमारी Exercise 4.5 में काम में आने वाले हैं। ठीक है, तो जो कॉन्सेप्ट है वो ऑलरेडी मैं पिछले वीडियो में समझा चुकी हूँ, इसलिए यहाँ पर हम डायरेक्ट क्वेश्चन करेंगे। कॉन्सेप्ट अगर आपको समझना है तो पिछले वीडियो से आप समझ सकते हैं, तो पिछले वीडियो की लिंक ऊपर मिल जाएगी। बाकी जैसे जैसे चैप्टर हमारे कंप्लीट होते जा रहे हैं सभी की playlist की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन करते जा रही हूँ। तो क्लास स्टार्ट करते हैं हम। सो, यहाँ पर हमको सबसे पहले बोला जा रहा है find adjoint of each of the matrices in exercises 1 and 2, यानी क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 के लिए हमको क्या फाइंड करना है, एडजॉइंट। तो चलिए करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 1 में हमको जो मैट्रिक्स दी है हम उसको सपोज कर लेते हैं ए। तो let A equal to 1 2 3 4। ठीक है, तो ये मैट्रिक्स हमको दिया, हमने सपोज कर लिया कि ये मैट्रिक्स है ए। अब इसका हमको एडजॉइंट फाइंड करना है। तो देखिए टू बाय टू के मैट्रिक्स के लिए एडजॉइंट फाइंड अगर आपको करना है तो शॉर्टकट से भी आप कर सकते हैं, चाहे तो जो हमारी लॉन्ग मेथड है उससे भी कर सकते हैं। तो टू बाय टू के लिए शॉर्टकट है, three by three, four by four के लिए शॉर्टकट नहीं है। तो देखो इसको कैसे करते हैं हम, अगर हमको एडजॉइंट फाइंड करना है इसका, तो एडजॉइंट ऑफ ए के लिए हम क्या करेंगे, इन दोनों को इंटरचेंज करते हैं और इन दोनों के साइन चेंज करते हैं। तो चलिए कर देते हैं। तो इन दोनों के हम साइन चेंज कर देते हैं, प्लस के हैं तो ये माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का टू माइनस का टू हो जाएगा। इन दोनों को इंटरचेंज, वन की जगह पे फोर, फोर की जगह पे वन, तो ये आ गया आपका एडजॉइंट। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 1 हो गया। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 2। तो क्वेश्चन नंबर 2 की मैट्रिक्स हम लिख लेते हैं। तो इसको भी हम सपोज कर लेते हैं let A equal to this. तो ये मैट्रिक्स है हमारी, इसका भी हमको एडजॉइंट फाइंड करना है। तो अब इसके लिए एडजॉइंट कैसे फाइंड करते हैं हम, हमारा जो बेसिक तरीका है वो क्या है कि हम जिस भी मैट्रिक्स का एडजॉइंट फाइंड करना है उसके कोफैक्टर का ट्रांसपोज करते हैं। तो सबसे पहले तो इसके कोफैक्टर फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले पहली रो के कोफैक्टर फाइंड करते हैं, तो ये हो जाएगा ए वन वन। तो इसका कोफैक्टर ये रो गई, ये कॉलम क्या three one jar three minus zero into five zero, तो थ्री माइनस जीरो थ्री। ठीक है, one plus one two E one तो प्लस ही रहेगा। ठीक है, फिर ए वन टू यानी इसका कोफैक्टर, तो ये कॉलम गया, ये रो गई two one jar two, five two jar ten, और ऑलरेडी ये माइनस का है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो two one jar two plus ten, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व। ठीक है, और इसकी पोजीशन के हिसाब से माइनस लगेगा तो one plus two three odd है तो माइनस। ठीक है, इसके बाद ए वन थ्री, One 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 two one three, इसका फाइंड कर रहे हैं तो ये कॉलम गया, ये रो गई two into zero zero minus two three jar six minus six, तो zero minus minus plus six, तो ये आ जाएगा सिक्स, बाकी one plus three four odd है, इवन है तो प्लस ही रहेगा। तो पहली रो के कोफैक्टर फाइंड कर लिए, अब दूसरी रो के कोफैक्टर फाइंड कर रहे हैं तो यहीं के यहीं कर लेते हैं, टू का करते हैं तो ये हो जाएगा टू वन पोजीशन का। तो इसकी ये रो गई, ये कॉलम गया वन इंटू वन, तो minus one into one minus one, zero into two zero, तो minus one minus zero minus one, ठीक। अब ये पोजीशन देख लीजिए, two plus one three odd है तो यहाँ लग जाएगा माइनस, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक। अब इसका फाइंड करते हैं टू टू का, तो इसका कोफैक्टर ये रो गई, ये कॉलम गया one into one one minus two two jar minus four, तो one minus minus plus four five, two plus two four, even है तो प्लस ही रहेगा, ठीक है। टू थ्री का करते हैं यानी इसका, तो ये रो गई, ये कॉलम गया one into zero zero minus two one jar two, तो माइनस माइनस ही हो जाएगा प्लस, तो zero minus two minus two, ठीक है। अब two plus three five odd है तो यहाँ माइनस लगेगा एक और, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, ठीक। तो पहली रो दूसरी रो के कोफैक्टर फाइंड कर लिए, अब तीसरी रो के करते हैं थ्री वन इसका, तो ये रो गई, ये कॉलम गया one into five minus five, three two jar six minus five minus six minus eleven. अब three plus one four even है तो यहाँ जो साइन है वही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसका करते हैं तो ये रो गई, ये कॉलम गया one into five five minus two two jar four, तो फाइव माइनस फोर वन, ठीक है। Three plus two five odd है इसलिए माइनस लगेगा, ठीक। अब इसका कोफैक्टर फाइंड करते हैं तो ये हो जाएगा ए थ्री थ्री, तो ये रो गई, ये कॉलम गया वन इंटू थ्री थ्री, बीच में माइनस टू वन जार माइनस टू, तो three minus minus plus two, three plus two five और three plus three six, even है इसलिए ये प्लस का ही रहेगा। तो अब देखिए हमने कोफैक्टर फाइंड कर लिए हैं, cofactor of A, matrix A के जो कोफैक्टर हमने फाइंड किए हैं उनको यहाँ पर हम लिखेंगे। तो देखिए ए वन वन यहाँ आएगा, ए वन टू ये आ गया, ए वन थ्री ये तो पहली रो के कोफैक्टर, अब दूसरी रो के two one two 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 three, फिर three one three two three three, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कोफैक्टर फाइंड करते हैं। अब ये जो कोफैक्टर है इनका हम ट्रांसपोज कर देंगे, तो बस ट्रांसपोज ही हो जाता है हमारा एडजॉइंट। तो एडजॉइंट ऑफ ए हमारा क्या हो जाएगा, कोफैक्टर का ट्रांसपोज हम फाइंड कर देते हैं। ट्रांसपोज आपको पता है रो और कॉलम को इंटरचेंज, तो पहली रो को पहले कॉलम में थ्री माइनस ट्वेल्व सिक्स, दूसरी रो को दूसरे कॉलम में वन फाइव टू, तीसरी रो को तीसरे कॉलम में minus eleven minus one five. तो ये आ गया आपका एडजॉइंट, दैट्स इट। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर वन जो था ये टू बाई टू की मैट्रिक्स थी, तो इसके लिए डायरेक्ट हम कर सकते हैं, बट थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स या फिर आगे के जो ऑर्डर रहेंगे उनके लिए हमको यही मेथड अप्लाई करनी पड़ेगी कि सबसे पहले को फैक्टर आप फाइंड करिए, फिर उनका ट्रांसपोज कर दीजिए, ट्रांसपोज कर देंगे तो एडजॉइंट मिल जाएगा। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर वन, ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टू। तो यहाँ पर नेक्स्ट है verify that A adjoint of A equal to adjoint of A into A equal to determinant of A into identity matrix. तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर के लिए हमको ये चीज़ वेरीफाई करनी है। तो हमने इंट्रोडक्शन वीडियो में देखा था, ठीक है, थ्योरम नंबर वन में कि अगर ए और एडजॉइंट ऑफ ए यानी कोई भी मैट्रिक्स और उसके एडजॉइंट का मल्टीप्लाई करें या फिर एडजॉइंट और उस मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई करें तो हमको क्या मिलता है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए। तो इसको हमने वेरीफाई भी किया था एक एग्जाम्पल से। तो वही सेम चीज़ यहाँ पर हमको करनी है। हमको क्या करना है कि हम इस मैट्रिक्स को यहाँ तो ए बोला तो हम इसको सपोज कर लेते हैं कि ये जो मैट्रिक्स है हमारी ये क्या है, ए। क्वेश्चन नंबर थ्री है ये, ठीक है। तो let A equal to this, तो ये हो गई हमारी मैट्रिक्स। अब क्या करेंगे, सबसे पहले इसका एडजॉइंट फाइंड कर लेते हैं। तो अब ये टू बाई टू की मैट्रिक्स है तो आसानी के साथ हम एडजॉइंट फाइंड कर सकते हैं। तो एडजॉइंट ऑफ ए कैसे करेंगे हम, डायरेक्ट मेथड है, इन दोनों के साइन चेंज, इन दोनों को इंटरचेंज। तो टू की जगह पे आ जाएगा माइनस सिक्स और माइनस सिक्स की जगह पे आ जाएगा टू। इसका साइन चेंज हो जाएगा, ये माइनस का है तो ये प्लस का हो जाएगा और ये प्लस का है तो ये माइनस का हो जाएगा। ये आ गया आपका एडजॉइंट, ठीक है। तो टू बाई टू की मैट्रिक्स का एडजॉइंट डायरेक्ट इजीली फाइंड हम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आ, ये आपकी मैट्रिक्स है, ये आपका एडजॉइंट है, अब वेरीफाई करना है हमको। तो सबसे पहले हम इसको करते हैं। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो हमने लिया ए एडजॉइंट ऑफ ए। सबसे पहले हम इससे फाइंड करेंगे कि ए एडजॉइंट ऑफ ए से हमको क्या मिलता है। तो ए हमारा क्या है, ये रहा, तो हमने यहाँ पर लिख लिया two three minus four minus six, ठीक है। और एडजॉइंट ऑफ ए लिख लेते हैं यहाँ पे, यानी दोनों मैट्रिक्स। अब एडजॉइंट से भी तो हमको एक मैट्रिक्स मिल रही है, ए तो हमारी मैट्रिक्स है ही, तो एडजॉइंट लिख लेते हैं minus six four minus three और टू, ठीक, क्लियर। तो ये ए, ये इसका एडजॉइंट। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई हमको यहाँ पर करना है, जो कि हम देख चुके हैं Matrices चैप्टर में, ठीक है। तो चलिए करते हैं। तो पहली रो का पहले कॉलम में two six are minus twelve, three four are twelve, तो माइनस ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व क्या आ गया, क्या आ गया? ज़ीरो। या फिर चलिए अपन कर लेते हैं इसको। तो ये आ गया माइनस ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व, इसका यहाँ किया। अब पहली रो का दूसरे कॉलम में टू थ्री ज़ार माइनस सिक्स, बीच में प्लस थ्री टू ज़ार सिक्स, ठीक है। तो पहली रो का पहले कॉलम में दूसरे कॉलम में कर दिया। अब दूसरी रो का करेंगे पहले कॉलम में, तो four six are twenty four minus minus plus, तो ट्वेंटी फोर, बीच में हम लगाते हैं plus six four are twenty four plus minus minus twenty four. तो दूसरी रो का पहले कॉलम में, दूसरे का दूसरे में, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व प्लस का, क्योंकि माइनस माइनस प्लस, और सिक्स टू ज़ार माइनस ट्वेल्व। तो मल्टीप्लाई करने पे हमको ये मिला। तो आप देखें सभी जगह क्या आ रहा है, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ये क्या आ गया, ज़ीरो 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 ज़ीरो, ठीक। अब इसका क्या मतलब है कि आप इस तरह से लिख सकते हैं इसको ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो वन लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि वैसे भी ये क्या है, स्केलर है। यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं, मैट्रिक्स बात कर रहे हैं। मैट्रिक्स में जो भी स्केलर होता है उसका हर एक एलिमेंट में मल्टीप्लाई होता है। तो इस जीरो का अगर आप हर एक एलिमेंट में मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी जीरो हो जाएगा, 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 राइट, ठीक है। तो जीरो को हमने बाहर ले लिया स्केलर को, ठीक है, और बाकी यहाँ पर हमने लिख दिया आइडेंटिटी मैट्रिक्स। अब अब यहाँ पर हमने एक चीज़ फाइंड हम करना भूल गए, हम डिटर्मिनेंट फाइंड करना भूल गए। चलिए यहीं पर हम डिटर्मिनेंट फाइंड कर लेते हैं। तो इसको मैं थोड़ा अलग कलर से कर देती हूँ ताकि आपको क्लियरली दिख सके। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या आ जाएगा, देखो इसका डिटर्मिनेंट फाइंड कर रहे हैं तो two six are minus twelve, बीच में माइनस फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, और ये माइनस का तो माइनस माइनस प्लस ट्वेल्व। तो आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि जो डिटर्मिनेंट है हमारा वो क्या आया है, ज़ीरो, ठीक है। तो बस बात खत्म, ठीक है। तो ये क्या है हमारा डिटर्मिनेंट ऑफ ए, और ये क्या है आपकी आइडेंटिटी मैट्रिक्स। और आइडेंटिटी मैट्रिक्स का ऑर्डर वही रहेगा जो आपकी मैट्रिक्स का ऑर्डर है। तो इसका ऑर्डर टू है तो इसका ऑर्डर भी टू है, और ये जीरो हमारा क्या है, डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो यही हमको लाना था, तो इसको सॉल्व करके हम ये ले आए। अब इसको सॉल्व करेंगे adjoint of A into A, तो चलिए करते हैं। तो A into adjoint of A से हम ये ले आए। अब adjoint of A into A हम सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले हम एडजॉइंट लिखेंगे। एडजॉइंट हमारा क्या आया है, minus six minus three four two, minus six minus three four two, इसके हिसाब से ना एडजॉइंट लिखा। अब ए लिखेंगे इसी के मल्टीप्लाई में, ए क्या है हमारा two three minus four six, तो two three minus four minus six. अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो मल्टीप्लाई कर देते हैं चलो।
ठीक, तो देखो पहली रो का पहले कॉलम में six two jar minus twelve, three four jar twelve, minus minus plus, ठीक है। फिर इसका इसमें यानी पहली रो का दूसरे कॉलम में, अ, सिक्स थ्री जार माइनस एटीन, बीच में लगेगा plus, three six jar eighteen, minus minus plus, तो ये आ गया, ठीक है। तो पहली रो का पहले कॉलम में दूसरे कॉलम में हो गया। अब दूसरी रो का करेंगे तो फोर टू जार एट, बीच में प्लस टू फोर जार एट, लेकिन ये माइनस का है तो प्लस माइनस माइनस एट, ठीक है। अब इसका ही करेंगे दूसरे कॉलम में तो four three jar twelve, two six jar twelve, तो ये माइनस का ट्वेल्व। तब आप देख पा रहे हैं ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, सभी कुछ क्या आ गया, ठीक है, सारे के सारे एलिमेंट जीरो आ गए। अब आपको ये चीज़ पता है कि भाई ये हमारी मैट्रिक्स है और मैट्रिक्स में कोई भी स्केलर है तो यहाँ सारे के सारे एलिमेंट क्या है, जीरो, तो हमने जीरो को बाहर ले लिया, ये एक स्केलर है हमारा, अंदर तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ वन जीरो जीरो वन, हम इसको आइडेंटिटी मैट्रिक्स लिख सकते हैं जैसा कि यहाँ पर हमने किया। अब जीरो का मल्टीप्लाई आप यहाँ करेंगे, यहाँ भी जीरो, यहाँ करेंगे तो यहाँ पे भी जीरो, तो अब हमारा जीरो क्या आया है, डिटर्मिनेंट है, तो ये हमने लिखा डिटर्मिनेंट ऑफ ए, और ये क्या है हमारी आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो हमने वेरीफाई यहाँ पर कर दिया, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देखें, सबसे पहले तो हमने A into adjoint of A करा यहाँ पर, ठीक है, तो ये वेरीफाई हो गया। इसके बाद adjoint of A into A करा, ठीक है, तो ये भी वेरीफाई हो गया, बात खत्म, ठीक है, क्लियर। तो नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। तो जो हमने क्वेश्चन नंबर थ्री में किया, सेम क्वेश्चन नंबर फोर के लिए भी करना है। क्वेश्चन नंबर फोर में भी हमको क्या करना है, A into adjoint of A equal to adjoint of A into A equal to determinant of A into I, ये हमको वेरीफाई करना है। तो सबसे पहले तो भाई इसका एडजॉइंट फाइंड करना पड़ेगा और एडजॉइंट फाइंड करने के लिए इसके कोफैक्टर फाइंड करने पड़ेंगे। तो सबसे पहले हम एक काम कर लेते हैं कि चलो इसका एडजॉइंट करते हैं। तो एडजॉइंट फाइंड करने के लिए सबसे पहले कोफैक्टर फाइंड करेंगे। तो पहली रो के कोफैक्टर फाइंड करते हैं सबसे पहले तो, तो ए वन वन, तो ये रो गई, ये कॉलम गया, zero into three zero, zero into two zero, zero minus zero zero. इसके कोफैक्टर फाइंड करते हैं, ये कॉलम गया, ये रो गई, थ्री थ्री जार नाइन, बीच में minus two one jar two, minus minus plus, nine plus two eleven, ठीक है, और two plus one three odd है इसलिए माइनस साइन लगेगा, तो ये आ गया माइनस इलेवन, ठीक है। अब इसका कोफैक्टर फाइंड करते हैं, तो ये रो गई, ये कॉलम गया, three into zero zero, one into zero zero, तो जीरो माइनस जीरो जीरो, ठीक है। तो पहली रो के कोफैक्टर हो गए, अब दूसरी रो के फाइंड करेंगे।
तब आप देखें, सबसे पहले इसका करते हैं, ये रो गई, ये कॉलम गया, one into three minus three, two into zero zero, तो minus three minus zero minus three. अब पोजीशन के हिसाब से साइन लगेगा, two plus one three odd है तो एक और माइनस लगेगा, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, ठीक। चलिए टू टू, तो ये कॉलम गया, आ, ये रो गई, ये कॉलम गया, one into three three minus two one jar two, तो three minus two one. Position के हिसाब से देखें plus minus two plus two four, even है इसलिए प्लस ही रहेगा। टू थ्री की बात करते हैं इसकी, तो ये रो गई, ये कॉलम गया, one into zero zero minus one into one minus one, तो zero minus minus plus one. अब पोजीशन के हिसाब से देखें two plus three five odd है इसलिए यहाँ लगेगा माइनस, तो माइनस वन। तो दूसरी रो का भी काम खत्म। तीसरी रो, ये रो गई, ये कॉलम गया, minus one into minus two plus का टू, ठीक है, plus two minus two into zero zero, तो plus two minus zero two, two minus zero two, three plus one four, even है इसलिए प्लस ही रहेगा। इसकी बात करते हैं, ये रो गई, ये कॉलम गया, one into minus two minus two, three two jar six, तो minus two minus six minus eight. Position के हिसाब से माइनस लगेगा तो three plus two five odd है इसलिए माइनस आएगा इसमें, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, ठीक है। तो यहाँ पर जो माइनस था ये हमने सॉल्व करके लाया, बाकी three plus two five odd के कारण इसमें एक और माइनस लग के ये हो गया प्लस का एट। लास्ट ये रो गई, ये कॉलम गया, one into zero zero minus three one jar three, तो zero minus minus plus three, तो ये आ गए हमारे को फैक्टर, ठीक है। तो अब आप क्लियरली देख पा रहे हैं ये पहली रो के हैं, ये दूसरी रो के हैं, ये तीसरी रो के हैं, ठीक है। तो ये हो जाएंगे हमारे को फैक्टर। तो को फैक्टर ऑफ ए, तो ये क्या आ गया हमारे को फैक्टर। और ये सब हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमको एडजॉइंट लाना है, जो वेरीफाई करना है उसमें क्या है, एडजॉइंट है ना हमारा। तो ये आ गया को फैक्टर। अब को फैक्टर के आप ट्रांसपोज कर दो तो उससे आपको मिल जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए। तो चलिए कर देते हैं। तो इसका आप ट्रांसपोज कर दो, वही हो जाएगा आपका एडजॉइंट। तो पहली रो पहले कॉलम में, तो जीरो माइनस इलेवन जीरो, दूसरी रो दूसरे कॉलम में थ्री वन माइनस वन, तीसरी रो तीसरे कॉलम में टू एट थ्री। तो लीजिए ये आ गया आपका एडजॉइंट, ठीक है। और क्या क्या चीज़ें लग रही हैं हमारे, डिटर्मिनेंट भी लग रहा है, डिटर्मिनेंट भी फाइंड करके रख ही लेते हैं हम अपने पास। तो इसका डिटर्मिनेंट यहीं के यहीं फाइंड करना है, देखें ज़रा।
तो डिटर्मिनेंट आप किसी भी रो या किसी भी कॉलम के अलोंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो दूसरा कॉलम है, देख रहे हैं, दूसरे कॉलम में दो जीरो हैं, सिर्फ एक ही एलिमेंट है, तो दूसरे कॉलम के अलोंग मैं इसका डिटर्मिनेंट फाइंड कर रही हूँ, ठीक है। तो ये क्या है आपका माइनस वन, माइनस वन, तो ये कॉलम गया, ये रो गई, थ्री थ्री जार नाइन, बीच में माइनस टू वन जार टू, तो नाइन प्लस टू इलेवन और माइनस वन बाहर है तो ये आ जाएगा minus eleven. So adjoint find कर लिया हमने, डिटर्मिनेंट फाइंड कर लिया, जो हमको वेरीफाई करना है उसके लिए। तो हमको वेरीफाई करना है, क्या करना है, A into adjoint of A equal to adjoint of A into A equal to determinant of A into identity matrix. हमको ये वेरीफाई करना है, ठीक है। तो वन बाय वन हम इसको करेंगे। तो सबसे पहले हम लेंगे इसको A into adjoint of A. तो ए हमारा है ये, सो यहाँ पर ये हमने लिखा A into adjoint of A, ये लिया हमने, ठीक है। अब इन दोनों मैट्रिक्स का हमको मल्टीप्लाई कर देना है, तो मल्टीप्लाई करते हैं, तो ध्यान से देखें, पहली रो का पहले कॉलम में तो one into zero zero, minus one into minus eleven plus eleven, two into zero zero, तो zero plus eleven plus zero क्या हो जाएगा इलेवन, ठीक है। अब पहली रो का दूसरे कॉलम में तो one into three three plus minus one into one तो plus minus minus one, two one jar two, तो three minus two minus one minus three, तो थ्री माइनस थ्री जीरो, तो ये क्या आ गया आपका जीरो, ठीक है। तो आपको पूरा पूरा करना है, मेरे पास जगह की कमी है इसीलिए कैलकुलेट करके मैं डायरेक्ट वैल्यू लिख रही हूँ, ठीक है। चलो अब तीसरे कॉलम में करेंगे तो one into two two, minus one into eight minus eight, two three jar six, तो सिक्स प्लस टू प्लस का एट माइनस का एट जीरो, क्लियर, ठीक है। तो पहली रो का काम खत्म, अब दूसरी रो का करेंगे। पहले कॉलम में three into zero zero, zero into eleven zero, minus two into zero zero, तो zero plus zero plus zero zero. अब इसी का दूसरे कॉलम में तो three three jar nine plus zero into one zero, minus two minus one, तो टू वन जार टू, तो नाइन प्लस टू इलेवन।
ठीक है, अब दूसरी रो का तीसरे कॉलम में three two jar six, zero into eight zero, two three jar six तो माइनस सिक्स, तो सिक्स माइनस सिक्स ये भी ज़ीरो। क्लियर? ठीक है, अब दूसरी रो का काम खत्म, तीसरी रो इसका पहले कॉलम में तो one into zero zero, zero into eleven zero, three into zero zero. ठीक, अब इसी का दूसरे कॉलम में तो one into three, zero into one zero, three one jar three, तो थ्री माइनस थ्री ज़ीरो। अब one into two two plus zero into eight zero plus three three jar nine, तो nine plus zero nine, nine plus two eleven. ठीक, क्लियर। तो अब यहाँ पर आप देखें तो ये क्या है आपकी मैट्रिक्स है, ध्यान दें मैट्रिक्स है। अगर ये आपका डिटर्मिनेंट होता तो पहली रो से हम 11 बाहर निकालते, दूसरी रो से निकालते, तीसरी रो से निकालते। ये कॉन्सेप्ट हम ऑलरेडी समझ चुके हैं, तो जो डिटर्मिनेंट का इंट्रोडक्शन था उसमें मैंने आपको ये चीज़ समझाई थी। ठीक है, तो अब ये आपकी क्या है मैट्रिक्स है, तो मैट्रिक्स में जो स्केलर होता है हर एक एलिमेंट में मल्टीप्लाई होता है उसका। तो अब आप देख पा रहे हैं कि हर एक एलिमेंट में अगर हम 11 का मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ तो 11 11 रहेगा और 11 का यहाँ पर भी मल्टीप्लाई करते तब भी जीरो ही आएगा। तो हम इस स्केलर को बाहर निकाल लेते हैं, अंदर क्या बचा one zero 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 one zero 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 one, ठीक है, यही बचा। और अब आप देखें ये 11, एक मिनट डिटर्मिनेंट में हमसे मिस्टेक हुई है, देखो हम इस कॉलम के अलोंग कर रहे हैं तो ये हमारा क्या है माइनस वन, ठीक है, ये आपका कॉलम गया, ये आपकी रो गई, ठीक है, ये कॉलम गया, ये रो गई। इसके बाद three three jar minus one, three three jar nine, बीच में minus, minus two into one, minus minus plus का टू। और इसके बाद ये जो वन है इसकी पोजीशन क्या है, पोजीशन का भी तो माइनस लगाते हैं, तो इसकी पोजीशन क्या है one two one plus two three, मतलब एक और माइनस लगेगा, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो नाइन प्लस टू इलेवन आएगा। ठीक है, तो बस एक जो पोजीशन का माइनस था वो मैं लगाने यहाँ पे भूल गई थी, तो प्लस इलेवन आएगा। ठीक है, चलो अब देखो ये जो है इलेवन, ये क्या आ गया हमारा डिटर्मिनेंट ऑफ ए, और ये है आपकी identity matrix of order three. तो आप इसको आई ही लिख सकते हैं क्योंकि आइडेंटिटी मैट्रिक्स का वही ऑर्डर रहेगा जो हमारी मैट्रिक्स का रहेगा। तो इस मैट्रिक्स का ऑर्डर थ्री है तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स का भी ऑर्डर थ्री है। तो यहाँ पर हमने A into adjoint of A जो है इसको हमने वेरीफाई कर दिया, ये आ गया determinant of A into I. ठीक है, तो वीडियो को पॉज करके आप इतना नोट कर लीजिए। ठीक है, हमने इसको वेरीफाई किया, अब हम इसको वेरीफाई करेंगे यहीं पर, तो इसको आप नोट कर लीजिए। तो अभी हमने इसको वेरीफाई कर चुके, अब इसको करेंगे तो ये क्या है adjoint of A into A. ठीक है, तो यहाँ पर एडजॉइंट लिखते हैं, एडजॉइंट हमारा आया है ये, तो ये आ गया एडजॉइंट, इसके मल्टीप्लाई में मैट्रिक्स ए, तो ए रही मैट्रिक्स ये, ठीक है। तो इसको वेरीफाई कर चुके हैं, अब इसको कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी दोनों मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई करना है, तो चलिए मल्टीप्लाई करते हैं। पहली रो का पहले कॉलम में तो zero into one zero, three three ज़ार नाइन, टू वन ज़ार two, nine plus two eleven, ठीक है। पहली रो का पहले कॉलम है, पहली रो का दूसरे कॉलम में zero into one, zero into minus one zero, three into zero zero, two into zero zero, तो zero plus zero plus zero zero, ठीक है। अब इसी का तीसरे कॉलम में तो zero into two zero, three two jar minus six, two three jar plus six, तो प्लस सिक्स माइनस सिक्स जीरो, ठीक है। तो पहली रो का पहले कॉलम में, दूसरे कॉलम में, तीसरे कॉलम में हो गए, जिससे हमको ये तीन वैल्यू मिल गई। अब दूसरी रो, तो दूसरी रो का पहले कॉलम में तो minus eleven into one minus eleven, one into three three, eight one jar eight, तो एट प्लस थ्री एलेवन और प्लस का एलेवन माइनस का एलेवन जीरो, ठीक है। चलिए अब इसी का दूसरे कॉलम में तो माइनस इलेवन का माइनस वन में तो प्लस का इलेवन, वन का जीरो में जीरो, एट का जीरो में जीरो, तो प्लस का इलेवन ही रह गया यहाँ पे, ठीक है। अब इसका तीसरे कॉलम में तो माइनस इलेवन का टू में माइनस ट्वेंटी टू, वन का माइनस टू में तो माइनस का two, eight three jar twenty four, तो minus twenty two minus two minus twenty four plus twenty four, ये क्या आ गया पूरा जीरो। चलिए तो दूसरी रो का काम खत्म। अब तीसरी रो उठाते हैं, तीसरी रो है zero minus one three, zero minus one three, इसका पहले कॉलम में तो zero into one zero, minus one into three minus three, three one jar three, तो माइनस थ्री प्लस थ्री। अब इसी का दूसरे कॉलम में तो जीरो का मल्टीप्लाई वन में जीरो, माइनस वन का जीरो में जीरो, थ्री का जीरो में जीरो, तो यहाँ आ गया जीरो। अब इसी का तीसरे कॉलम में तो zero into two zero, minus one into minus two, तो टू वन जार टू, थ्री थ्री जार नाइन, तो नाइन प्लस टू इलेवन, ठीक है। तो सभी जगह से आप देख पा रहे हैं जो आपका डायगोनल है सभी जगह क्या है, इलेवन है, मतलब ये हमारा स्केलर है। स्केलर को हमने निकाल लिया बाहर, सभी जगह क्या बचा, one zero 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 one zero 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 one. ये क्या हो गया आपका इलेवन, क्या है आपका डिटर्मिनेंट है, तो ये आ गया determinant of A into identity matrix.
तो हमने इसको भी वेरीफाई कर दिया, ठीक है, इससे पहले, और अब इसको भी वेरीफाई कर दिया, ख़त्म। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फोर हमारा कंप्लीट हो गया है, इसको नोट करना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं। सो, अब जो आगे के क्वेश्चन है उसमें हमको बोला जा रहा है find the inverse of each of the matrices if it exist. अगर इनवर्स एग्जिस्ट करता है मैट्रिक्स का तो मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड करना है given the exercises five to eleven. तो क्वेश्चन नंबर फाइव से लेके क्वेश्चन नंबर इलेवन तक हमको मैट्रिक्स दी हुई है और उन मैट्रिक्स का हमको इनवर्स फाइंड करना है अगर एग्जिस्ट करता है तो। तो सबसे पहले हम ले रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स है, हम इसको सपोज कर लेते हैं कि let A equal to this. अब किसी भी मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड करने के लिए हमारा क्या फॉर्मूला होता है, यहाँ पर मैं फॉर्मूला आपको बता देती हूँ। A inverse equal to one upon determinant of A into adjoint of A. तो उस मैट्रिक्स का एडजॉइंट और उस मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट से हम फाइंड करते हैं मैट्रिक्स का इनवर्स। लेकिन उसके पहले हमको ये चेक करना होता है कि भाई जो भी मैट्रिक्स हमको दी हुई है उसका इनवर्स एग्जिस्ट कर भी रहा है या नहीं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट फाइंड करते हैं। तो सबसे पहले तो हम इसका डिटर्मिनेंट फाइंड करते हैं। तो determinant of A two three jar six, बीच में minus four, two jar minus eight, minus minus plus eight, तो एट प्लस सिक्स फोर्टीन। तो जो फोर्टीन है वो जीरो के इक्वल नहीं है, मतलब हमारी जो मैट्रिक्स है नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है और नॉन सिंगुलर है मतलब ये इन्वर्टिबल है। तो ठीक है, तो अगर डिटर्मिनेंट जीरो नहीं आता है, जीरो नहीं आना चाहिए बस, बाकी कुछ भी आ जाए, आपकी नेगेटिव वैल्यू आ जाए, जीरो से बड़ी वैल्यू आ जाए, जीरो से छोटी वैल्यू आ जाए तो चलेगा। उस कंडीशन में आपकी मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर रही, और अगर मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर है मतलब वो इन्वर्टिबल है। चलो तो हम इसका इनवर्स फाइंड कर सकते हैं। तो इनवर्स के लिए हमको क्या चाहिए, डिटर्मिनेंट चाहिए और एडजॉइंट चाहिए। डिटर्मिनेंट हम फाइंड कर चुके हैं, एडजॉइंट फाइंड कर लेते हैं। तो एडजॉइंट कैसे फाइंड करेंगे भाई, सीधी सी बात है, टू बाई टू की मैट्रिक्स है तो कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट कर सकते हैं। तो इन दोनों को इंटरचेंज कर लेते हैं, टू की जगह पे थ्री, थ्री की जगह पे टू, और इन दोनों के साइन चेंज कर देते हैं, प्लस का फोर हो जाएगा माइनस का फोर, माइनस का टू हो जाएगा प्लस का टू, ये हो गया आपका एडजॉइंट। डायरेक्ट आ जाएगा हमारा A inverse. A inverse one upon determinant of A adjoint of A, तो ये क्या हो जाएगा one upon determinant of A, determinant कितना आया फोर्टीन, तो वन अपॉन फोर्टीन, ठीक, और यहाँ आ जाएगा एडजॉइंट इसके मल्टीप्लाई में three minus four two two, लीजिए, तो ये आ गया आपका inverse of this matrix, that's it. ठीक, तो क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। सो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये भी टू बाई टू की मैट्रिक्स है, इसका इनवर्स फाइंड करना। सबसे पहले हम क्या देखेंगे, ये इन्वर्टिबल है या नहीं। तो A equal to, sorry, determinant of A equal to, इसका डिटर्मिनेंट फाइंड कर लेते हैं, minus one into two minus two, बीच में minus three five jar fifteen minus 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 plus fifteen, fifteen में से टू माइनस हुआ तो ये आ गया प्लस का थर्टीन। ठीक है, तो थर्टीन आ गया है, मतलब ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है मतलब ए इन्वर्टिबल है, तो मैट्रिक्स ए इज इन्वर्टिबल, ठीक है। तो चलिए इनवर्स फाइंड करते हैं। तो इनवर्स फाइंड करने के लिए डिटर्मिनेंट चाहिए और क्या चाहिए, एडजॉइंट चाहिए। तो एडजॉइंट फाइंड करते हैं। तो adjoint of A two by two की मैट्रिक्स है, यहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं, इन दोनों को इंटरचेंज कर दीजिए। तो माइनस वन की जगह पे आ गया टू, टू की जगह पे आ गया माइनस वन, इन दोनों के साइन चेंज, माइनस का थ्री प्लस का थ्री प्लस का फाइव माइनस का फाइव, ठीक, क्लियर। चलिए अब सिर्फ हमको फॉर्मूला लगाना है। तो ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या होता है, one upon determinant of A into adjoint of A. तो वन अपॉन डिटर्मिनेंट कितना आया है हमारा थर्टीन, और एडजॉइंट कितना आया है आपका two three minus five minus one. तो लीजिए ये आ गया आपका इनवर्स ऑफ दिस मैट्रिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स भी हमारा कंप्लीट हो गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven में ये मैट्रिक्स दी, हमने सपोज कर लिया कि ये मैट्रिक्स जो है ये क्या है हमारी ए, ठीक है। अब ये थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है तो डायरेक्ट हम नहीं कर पाएंगे, हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो देखना पड़ेगा कि इन्वर्टिबल है या नहीं, उसके बाद हम देखेंगे अगर इन्वर्टिबल होगी तो कोफैक्टर फाइंड करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसका डिटर्मिनेंट फाइंड करते हैं, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए, इसी से हमको पता चलेगा कि इन्वर्टिबल है या नहीं। तो डिटर्मिनेंट आप कैसे भी फाइंड कर सकते हैं, आपकी चॉइस है। तो हम देख रहे हैं जो पहला कॉलम है उसमें भी दो जीरो हैं, तीसरी रो है उसमें भी दो जीरो हैं, तो कहीं से भी आप फाइंड कर सकते हैं। तो पहले कॉलम से हम फाइंड कर लेते हैं क्योंकि इसमें दो जीरो हैं। तो वन ये रो गई, ये कॉलम क्या टू फाइव ज़ार टेन, बीच में minus four into zero zero, ten minus zero ten, और जो वन है उसकी पोजीशन है one plus one two even, तो ये आ जाएगा आपका टेन। अब आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि आपका जो डिटर्मिनेंट है ये टेन आया है, मतलब ये इन्वर्टिबल है, जीरो नहीं आया है, मतलब इन्वर्टिबल है। तो यहाँ लिखेंगे हम determinant of A is not equal to zero, so A is invertible, ठीक। अब इन्वर्टिबल है तो थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है, तो इसका एडजॉइंट फाइंड करने के लिए को फैक्टर फाइंड करने होंगे। तो चलिए को फैक्टर फाइंड करते हैं। पहली रो के को फैक्टर फाइंड करते हैं, ए वन वन, ये रो गई, ये कॉलम क्या टू फाइव ज़ार ten minus four into zero zero, तो two into ten minus zero ten, ठीक। इसका करते हैं, ये कॉलम क्या है, ये रो गई zero into five zero, four into zero zero zero, two plus one three, odd है माइनस लगेगा, लेकिन जीरो पे तो माइनस लगता नहीं है, ठीक है। इसका करते हैं, ये कॉलम क्या है, ये रो गई zero into zero zero, zero into two zero, zero minus zero zero. चलो इसका करते हैं, ये कॉलम क्या है, ये रो गई टू फाइव ज़ार टेन माइनस जीरो, तो ten minus zero ten, two plus one three odd है तो माइनस लग जाएगा।
इसका ये कॉलम ये रो गई, ये कॉलम गया one into five five minus zero five और टू प्लस टू फोर है तो कोई साइन नहीं लगेगा एक्स्ट्रा। इसका फाइंड करेंगे, ये रो गई, ये कॉलम गया one into zero zero, two into zero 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 minus zero zero. अब तीसरी रो तो इसका करते हैं तो ये रो गई, ये कॉलम गया टू टू ज़ार, टू फोर ज़ार एट माइनस थ्री टू ज़ार सिक्स, एट माइनस सिक्स यहाँ आ गया two, three plus one four, even है इसलिए कोई साइन एक्स्ट्रा नहीं लगेगा। अब इसकी बात करते हैं, ये रो गई, ये कॉलम गया वन इंटू फोर फोर, बीच में minus three into zero zero, four minus zero four. अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो पोजीशन है वो है three two, three plus two five यानी ऑड यानी माइनस लगेगा। थ्री थ्री, इसकी बात करते हैं, ये कॉलम गया, ये रो गई one into two two minus two into zero zero, तो two minus zero two, three plus three six, even है इसलिए कोई साइन नहीं लगेगा। ठीक, क्लियर। तो ये आ गए हमारे को फैक्टर, ठीक है, को फैक्टर हमारे आ गए, ये हमारे को फैक्टर आ गए। अब को फैक्टर का ट्रांसपोज कर देंगे तो हमको एडजॉइंट मिल जाएगा, तो चलिए कर देते हैं। एडजॉइंट ऑफ ए, ध्यान दें ये क्या है, को फैक्टर है हमारे, को फैक्टर ऑफ ए आपको पूरा लिखना है। अब जो हमारे को फैक्टर है उनका ट्रांसपोज कर देते हैं, तो पहली रो को पहले कॉलम में, तो पहली रो है टेन जीरो जीरो, इसको पहले कॉलम में टेन जीरो जीरो, दूसरी रो को दूसरे कॉलम में माइनस टेन फाइव जीरो, तीसरी रो को तीसरे कॉलम में टू माइनस फोर टू। तो ये आ गया हमारा एडजॉइंट। बस हमको दो ही चीज़ें चाहिए, डिटर्मिनेंट और एडजॉइंट, इनवर्स आ जाएगा। तो ए इनवर्स क्या होता है हमारा, one upon determinant of A, और यहाँ क्या होता है मल्टीप्लाई में एडजॉइंट ऑफ ए। चलिए लिख देते हैं, तो one upon determinant of A कितना आया है टेन, और एडजॉइंट क्या आया है हमारा लिख देते हैं ten zero zero minus ten five zero two minus four two. तो ये आ गया हमारा मैट्रिक्स का इनवर्स। मैट्रिक्स को हमने ए सपोज किया था तो उसका इनवर्स हो जाएगा ए इनवर्स, तो ये हो जाएगा आपका आंसर। तो बस मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड करने के लिए आपको दो चीज़ें चाहिए। पहली चीज़ तो ये कि वो इन्वर्टिबल है या नहीं, ठीक है। इन्वर्टिबल के लिए क्या चेक करते हैं कि डिटर्मिनेंट जीरो नहीं आना चाहिए, अगर जीरो आ गया तो इन्वर्टिबल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा डिटर्मिनेंट आया टेन, मतलब इन्वर्टिबल है। फिर इसके कोफैक्टर आप फाइंड करिए, टू बाई टू की मैट्रिक्स में तो करने की जरूरत नहीं है क्योंकि डायरेक्ट मेथड आपके पास है, ठीक है। तो लेकिन अगर टू बाई टू से ज़्यादा यानी ऑर्डर टू से बड़ा आता है तो आपको यही करना पड़ेगा। तो हमने सारे के सारे को फैक्टर फाइंड किए, इनको एक मैट्रिक्स में लिखा। अब जो को फैक्टर है उनका हमने ट्रांसपोज किया जिससे हमको मिला एडजॉइंट, एडजॉइंट मिल गया, डिटर्मिनेंट मिल गया, फॉर्मूले में वैल्यू रख दी, तो ये आ गया हमारा ए इनवर्स, ठीक।
तो इसको नोट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। बाकी आज की क्लास में बस इतना ही करेंगे, ठीक है। तो इस एक्सरसाइज के और भी क्वेश्चन हैं जो हम देखेंगे अगले वीडियो में। सो आई होप कि आज की क्लास में मैंने आपको जो क्वेश्चन समझाए हैं वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे, वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।